Hello student, welcome new class. तो स्टूडेंट्स आज हम करने वाले हैं Letters, और Letters में जैसे दो टाइप्स होती हैं तो उसमें से हम करेंगे formal, यानी कि formal Letters के बारे में आज हम समझेंगे। तो चलिए, तो क्या करने वाले हैं हम, तो what will we study today, what is formal letter, what is format of a formal letter, how to get full marks in examinations, how you can use your question to write the letter. पहला हम देखते हैं लेटर। लेटर को जैसे कि आप जानते हैं हिंदी में खत कहते हैं, पत्र कहते हैं। अब जो आपके एग्जामिनेशन जो होते हैं उसमें जो लेटर आते हैं बेसिकली दो तरह के Letters होते हैं। सीनियर क्लासेस में nine, tenth, eleven, twelfth, first year, second year, उसमें दो तरह के लेटर होते हैं, एक formal और एक informal. तो आज हम formal लेटर को करने वाले हैं, समझने वाले हैं क्या formal Letters होते हैं। तो आपके एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग टू your exam जो है formal लेटर है उनकी चार टाइप है। तो formal लेटर, तो पहला लेटर जो होता है, जो टाइप्स होती है वो होती है business और official लेटर। दूसरा होता है लेटर टू द Editor. तो Editor को जो आप लेटर लिखते हैं उसमें सजेशंस, ओपिनियन और जो पब्लिक इंटरेस्ट के इशू है उसके बारे में लिखते हैं। थर्ड टाइप जो है वो सिविक प्रॉब्लम्स के लिए होता है। सिविक प्रॉब्लम जैसे आपके एरिया में पार्क की प्रॉब्लम है, पार्क नहीं है, पार्क गंदा है, सड़कें ख़राब हैं, स्ट्रीट लाइट ख़राब है, बस स्टैंड की प्रॉब्लम है, डिस्पेंसरी वगैरह की प्रॉब्लम है, उस तरह की प्रॉब्लम्स के लिए जो लेटर लिखे जाते हैं उनको सिविक प्रॉब्लम कहते हैं। फोर्थ एंड जो लास्ट टाइप है वो है लेटर टू जॉब। तो बेसिकली एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग आपके चार टाइप के लेटर हैं। तो formal लेटर जो होते हैं उनकी चार टाइप्स होती हैं। अब अगर हम इसकी मार्किंग स्कीम देखें किस तरह से इसके मार्क्स मिलते हैं आपको इसमें, तो format जो होता है format के अकॉर्डिंग तो सबसे sender, address, date, receiver, designation and address, subject, salutation, complimentary close, sender name, ये जो बेसिक format होता है इसके लिए आपको वन मार्क मिलता है। सेकंड में, सेकंड में जो होता है कंटेन जो होता है, जो लेटर की बॉडी होती है उसके लिए आपको थ्री और फोर मार्क्स मिलते हैं। इसमें आपको कम से कम तीन पैराग्राफ बनाने होते हैं। एक्सप्रेशन में अगर आप देखें तो ग्रामेटिकली जो एक्यूरेसी होती है, वर्ड्स, वर्ड्स स्पेलिंग, इसके अलावा जो रेलिवेंट आइडियाज़ होते हैं, न्यू आइडियाज़, न्यू वर्ड्स आप इस्तेमाल करते हैं, इसके लिए आपको वन और टू मार्क्स मिलता है। तो टोटल जो आपका Letters होता है वो एट टू टेन मार्क्स का होता है।
लेकिन स्टूडेंट ये ध्यान रखिएगा कि आपको सिर्फ format बनाने से कोई भी मार्क्स नहीं मिलेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि सिर्फ format बना के छोड़ दें और लेटर की जो मेन बॉडी है वो ना लिखें, तो ऐसी स्थिति में आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिलेगा। अब इसमें जो हम स्टार्ट करते हैं, जो लिखते हैं, तो सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है लेटर की आपने हर लाइन को कहाँ से स्टार्ट करना है, start is new line from left hand margin, left hand margin से स्टार्ट करना है। तो लेटर की जो मेन बॉडी है वो आपकी थ्री और फोर पैराग्राफ्स में होना चाहिए। पहला जो पैराग्राफ है वो इंट्रोडक्शन वाला होता है, उसमें आप इंट्रोडक्शन करेंगे। तो इंट्रोडक्शन किस चीज़ का करेंगे, आपका ये जो प्रॉब्लम्स है या आप किसी इशू पे बोलना चाहते हैं, वो आपकी ओपिनियन देने चाहते हैं या जो आपके सजेशंस हैं, तो वो इंट्रोडक्शन होगा। सेकंड पैराग्राफ में आपका मेन आइडिया होगा, प्रॉब्लम या जो भी आपकी ओपिनियन है उससे रिलेटेड जो मेन आइडिया रहेगा। और थर्ड जो पैराग्राफ होता है उसमें आपने कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करना होता है, उसके बारे में सजेशंस बताने होते हैं, मीन्स बताने होते हैं कि कैसे इस समस्या को या इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। चलिए अब इसका हम क्या करते हैं, format देख लेते हैं, क्योंकि format से आपको लेटर के जो टाइप्स है वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी और आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट, तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये है format. तो सिंपल एक मैंने format बनाया है आप लोगों के लिए, तो format ऑफ formal Letters. तो आपके एग्जाम में जो आप लेटर लिखेंगे वो इस format में आपने लिखना है। तो सबसे पहले जैसे कि आप देख सकते हैं सेंडर्स नेम, यानी कि भेजने वाले का पता, जो address होता है वो लिखेंगे आप। वो address जो है दो से तीन लाइन में आना चाहिए। उसके बाद आपने यहाँ पे एक लाइन को छोड़ना है, leave a line. After that date, date लिखेंगे। उसके बाद फिर से एक लाइन छोड़िए और उसके बाद आपने लिखना है receiver address, designation and address, ये तीन से चार लाइन में आता है। उसके बाद फिर आपने एक और लाइन छोड़नी है यहाँ पे, लीव अ लाइन। उसके बाद Subject लिखेंगे, तो Subject एस यू बी करके और Subject लिखना है आपने। तो Subject में हमेशा कोशिश करिएगा कि एक लाइन में बने और Subject को आप अंडरलाइन जरूर कीजिए एग्जाम में। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में लाइन छोड़ देंगे, नेक्स्ट लाइन में सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन क्या, क्या मीनिंग होता है, अभिवादन, ग्रीटिंग जिसको आप कह सकते हैं। उसके बाद बॉडी ऑफ लेटर, तो बॉडी ऑफ लेटर में फर्स्ट टू लाइन में आप इंट्रोडक्शन देंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो फाइव टू सिक्स लाइनेज होती हैं उसमें आप अपनी समस्या है या जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको डिस्क्राइब करते हैं। और लास्ट में जो कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज होता है, यानी कि एक से दो लाइन जो होती हैं उसमें आप उसको अपनी जो समस्या का हल बताते हैं। अब उसके बाद आता है लास्ट में एक लाइन छोड़ने के बाद यहाँ को आपने एक लाइन छोड़नी सब्सक्रिप्शन में, तो your obediently, faithfully, truly, sincerely.
इनका हम इस्तेमाल करते हैं। ये जो वर्ड इस्तेमाल करते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस होते हैं। उसके बाद आपका नाम, डेजिग्नेशन अगर कोई है तो। चलिए अब इसके लिए एक एग्जांपल देखते हैं ताकि आपको ये जो format है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाए, आपको समझ में आए। तो स्टूडेंट, मैंने एक क्वेश्चन लिखा हुआ आप लोगों के लिए ताकि आपको जो formal लेटर है उसका पूरा जो एक लिखने का तरीका समझ में आ जाए। तो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं और फिर ये देखते हैं कि कैसे आप इसको कर सकते हैं। तो देखिए, you are Rekha Rakesh, a student of Bharati Public School, class eleventh. The student are required to cope up with a lot of stress in today's competitive environment. Write a letter to editor highlighting increasing stress faced by student and suggesting way and means to combat it. तो ये आपका क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट, सबसे पहली और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह कि जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, अगर आप उसको ठीक से पढ़ें, डीपली स्टडी करें उस क्वेश्चन की, तो 80% लेटर आप क्वेश्चन की हेल्प से ही बना सकते हैं। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले जैसे हमने format में सीखा था तो सबसे पहले हम address लिखते हैं। तो इसमें sender address आता है, तो sender address आपका क्वेश्चन में ही होता है। अब देखिए, ये एक स्टूडेंट है, भारती पब्लिक स्कूल क्लास, तो हम यहाँ पे जो address लिखेंगे, स्टूडेंट है तो इसलिए यहीं का address आएगा भारती पब्लिक स्कूल। अब इसमें आप कोई भी address लिख सकते हैं, क्वेश्चन में कोई address नहीं है तो आप अपने आप कोई भी address बना के लिख सकते हैं। जैसे मैंने लिखा है द्वारका सेक्टर 12 न्यू दिल्ली। तो ये तीन लाइन में आपका address, sender address हो गया। उसके बाद leave the line, next line, उसके बाद डेट लिखेंगे। डेट में आप ध्यान रखिएगा, देखिए जैसे मैंने लिखा है सिक्स अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी। तो हमें जो आदत होती है डेट लिखने की, जैसे मैंने लिखा हुआ अभी डेट को हम इस तरह से लिख देते हैं सिक्स टेन ट्वेंटी। तो ये जो स्लैश का इस्तेमाल करते हैं हम, या फिर हम दूसरा तरीका ये है, ये जो दो तरीके हैं कॉमनली हम इनका यूज़ करते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा लेटर में आपको इस तरह से यूज़ नहीं करना। लेटर में सबसे पहले date, after that name of month and after that year. तो नेम ऑफ मंथ आपने लिखना है। इसके बाद यहाँ पे हम एक लाइन छोड़ेंगे और उसके बाद रिसीवर address आएगा। तो रिसीवर address में आप देख लीजिए, आप क्वेश्चन में देख सकते हैं। तो क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि आप किसको पत्र लिख रहे हैं। तो यहाँ से देखिए, write a letter to editor, आपने Editor को लेटर लिखना है, यानी कि ये formal लेटर है और Editor को आपने लिखना है। तो सबसे पहले क्या आएगा यहाँ पे, तो नाम में आपका सबसे पहले द Editor, उसके बाद न्यूज़पेपर का नाम लिखेंगे। तो न्यूज़पेपर का नाम क्वेश्चन में नहीं है तो आप अपने आप कोई भी नाम लिख सकते हैं। जैसे मैंने नाम लिखा हुआ है the times of india, Bahadur Shah Zafar Marg, New Delhi. अब अगर आप बहादुर शाह जफर मार्ग में आपको दिक्कत है, आपको मालूम नहीं है, तो आप न्यू दिल्ली कर सकते हैं।
उसके बाद एक लाइन छोड़ दीजिए यहाँ पर, उसके बाद subject, S U B, subject. Subject को हाईलाइटेड करना है आपने, अंडरलाइन कर सकते हैं ताकि टीचर की नज़र उस पर पड़े। अब Subject भी आपने क्वेश्चन से ही लेना है। अब देखिए ऊपर हमने क्या देखा था, तो हमने देखा था write a letter to editor highlighting increasing stress faced by student. तो ये ही आपका Subject बनेगा। तो इसमें बस आप प्रॉब्लम जोड़ दीजिए। तो अगर हम इसमें प्रॉब्लम कनेक्ट कर दें तो आपका ये Subject बन जाएगा, problem of increasing stress faced by students. अब सैल्यूटेशन में सर लिखेंगे, मैडम लिखेंगे या दोनों लिखेंगे, क्योंकि Editor कौन है, मेल है फीमेल है, ये हमें मालूम नहीं है, तो इसलिए सर या मैडम दोनों लिख सकते हैं इसमें। अब जो लेटर की मेन बॉडी है उसका ये फर्स्ट पैराग्राफ है। तो फर्स्ट पैराग्राफ में हमने क्या सीखा था कि इंट्रोडक्शन करते हैं हम, तो इसमें हम बताएंगे through the column of your esteemed newspaper I would like to express my view. यहाँ से यहाँ तक की जो लाइन है, through the column of your esteemed newspaper I would like to express my view, ये लाइन सभी Editor Letters में इसी तरह से यूज़ करते हैं। इसके बाद आपने Subject से आगे इसको जोड़ना है और ये पैराग्राफ आपका पूरा हो जाएगा। तो क्या जोड़ा, on the problem of increasing stress among the student. तो देखिए ये Subject में और ये आपके क्वेश्चन में भी है, due to highly competitive environment. तो पहला जो पैराग्राफ है आपका वो पूरा होता है आपके क्वेश्चन की हेल्प से। इसमें मैंने जो भी लिखा है वो क्वेश्चन में ही है, सिर्फ आपने ये जोड़ना है, through the column of your esteemed newspaper I would like to express my view. अब चलिए सेकंड पैराग्राफ को देखते हैं। तो सेकंड पैराग्राफ जो है इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये पैराग्राफ आपको खुद से लिखना होगा और tenth, eleventh, twelveth के स्टूडेंट एक पैराग्राफ आराम से बना सकते हैं, समस्या को समझ सकते हैं, इतना कर सकते हैं आराम से, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। तो सेकंड पैराग्राफ कैसे है, today world is full of competition, every now and then a child is. तो आजकल जो है, जो टाइम है वो कंपटीशन का है, स्टूडेंट्स को कंपटीशन में कम्पीट करना पड़ता है, तो बच्चों को डिफरेंट पैरामीटर्स से गुजरना पड़ता है, अलग-अलग जो पैरामीटर्स होते हैं वो फेस करने पड़ते हैं। पेरेंट्स एक्सपेक्ट, तो पेरेंट्स क्या करते हैं, उम्मीद करते हैं a lot of their from their children, तो अपने बच्चों से उन्हें बहुत उम्मीदें होती हैं। They want their children, तो पेरेंट्स आजकल क्या चाहते हैं, अपने बच्चों को हर चीज़ में, हर फील्ड में अच्छा करना चाहते हैं। तो excel in all the field such as study, sports and co curricular activities. तो स्टडी में, स्पोर्ट्स में और जो अदर एक्टिविटीज़ होती हैं, तो पेरेंट्स चाहते हैं बच्चे हमारे सब में सही रहे, एक्सीलेंट हो। Everyone want their children to be a doctor और एन इंजीनियर।
तो ज़्यादातर पेरेंट्स अपने बच्चों को चाहते हैं कि वो डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, पायलट बने, इस तरह से। द रिजल्ट इज़ दैट, तो उससे परिणाम क्या होता है, चिल्ड्रन आर, तो बच्चे जो होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, उनको स्ट्रेस होता है, लंबे समय तक स्ट्रेस में रहते हैं और उनको बर्डन हो जाता है, जो स्टडी है उनकी वो बर्डन हो जाती है उनके लिए। All day long they are, तो पूरे दिन उनका जो है स्ट्रेस में गुजरता है, क्योंकि उनको कंप्लीट करना होता है homework and study and no time is left for games and sports. तो गेम्स के लिए, स्पोर्ट्स के लिए या अपनी कोई फेवरेट एक्टिविटीज़ के लिए उनके पास टाइम नहीं बचता। तो इसमें आपने ये मेन जो इशू है इसके बारे में डिस्कस करना है कि मेन प्रॉब्लम क्या है और क्यों है। तो इस सेकंड पैराग्राफ ने हमने डिस्कस किया और यही पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है जो आपको खुद से बनाना है। इसमें भी आप क्वेश्चन की हेल्प ले सकते हैं, Subject को समझ सकते हैं कि क्या हमें लिखना है और वो किस तरह से लिखा जा सकता है। अब लास्ट का जो पैराग्राफ है, थर्ड पैराग्राफ, इसको कॉम्प्लीमेंट्री कहते हैं। ये कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज होता है, यानी कि इसमें आप अपने लेटर को फिनिश करते हैं। तो जैसे मैंने फिनिश किया है, इट इज़ हाई टाइम, तो ये बिल्कुल उचित समय है, सही समय है। We should consider upon this problem, तो हमें इस प्रॉब्लम के बारे में सोचना चाहिए। Student should be involve in games, sports and yoga to combat stress. Stress का, तनाव का सामना करने के लिए स्टूडेंट को क्या करना चाहिए, गेम्स में, स्पोर्ट्स में और योगा में पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो ये स्टूडेंट्स के लिए सजेशंस हो गए। इसमें स्टूडेंट्स को आप क्या सजेशन देंगे, तो ये स्टूडेंट्स के लिए सजेशन है। सेकंड सजेशंस आप पेरेंट्स को दे सकते हैं। तो parents should not pressurise their children for performing excellently in student, uh, studies. तो पेरेंट्स को भी बच्चों पर दबाव नहीं देना चाहिए कि वो हर चीज़ में एक्सीलेंट परफॉर्मेंस दे। अब last, meditation can be practised. तो मेडिटेशन किया जा सकता है। मेडिटेशन आप जानते हैं ध्यान होता है, तो मेडिटेशन किया जा सकता है स्ट्रेस को अवे रखने का। तो meditation can be practised for keeping stress away. तो ये लास्ट का आपका पैराग्राफ है, इसको इस तरह से बनाया जाएगा। और उसके बाद में लास्ट में आप लिखेंगे your sincerely. Editor को लिख रहे हैं तो सिंसियरली आएगा, अगर आप प्रिंसिपल को लिखते हैं तो फेथफुली आता है। इस तरह से आपका पूरा लेटर तैयार हो जाता है। तो स्टूडेंट अगर आप ध्यान से देखें तो सबसे पहला काम लेटर, जो formal Letters होते हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट और पहला जो format होता है, अगर आप format पे थोड़ा फोकस करें तो आपका 50% काम जो है वो क्लियर हो जाता है। सेकंड जो है, सेकंड स्टेप में क्या है, सेकंड स्टेप में आपका जो मेन क्वेश्चंस पेपर में आता है, एग्जाम में जो आपका क्वेश्चंस आता है, अगर आप उसको डीपली स्टडी करें और क्वेश्चन को हल करने से पहले ही उस पर अगर आप निशान लगा लें, जैसे इसमें आप अगर ही है तो उसके लिए हम नाम राकेश रखेंगे और शी है तो उसके लिए रेखा। फिर यहाँ पे आप address देख लें कि sender address क्या है, उसके बाद रिसीवर address क्या है और फिर किसको लेटर लिखना है और Subject, ये सारी चीज़ें मोस्टली आपको क्वेश्चन के अंदर ही लिखी हुई होती हैं, बस आपको उसको यूज़ करना होता है। तो 80% काम आपका format और क्वेश्चन से सोल्व हो जाता है। सिर्फ 20% जो काम बचता है वो आपके जो लेटर का सेकंड पैराग्राफ होता है वो होता है। लेकिन इस पैराग्राफ में भी आप 20 से 30% क्वेश्चन का, Subject का और एक जो आपके इंडिविजुअल आइडियाज़ होते हैं उनका यूज़ करके इसको पूरा कर सकते हैं। तो आपने ध्यान ये देना है स्टूडेंट्स के हार्ड वर्क हमेशा काम नहीं करता, कभी-कभी हमें स्मार्ट वर्क पे भी काम करना चाहिए और मोस्टली आजकल तो स्मार्ट वर्क ज़्यादा काम करता है। तो ये जो आपकी प्रॉब्लम्स है Letters की, formal informal दोनों Letters में जो प्रॉब्लम आती है, तो इसमें अगर आप स्मार्टली वर्क करेंगे, क्योंकि ध्यान रखिए क्योंकि जो लेटर आप याद कर रहे हैं और आपको लगता है एग्ज़ाम में आएगा तो वो ज़रूरी नहीं एग्ज़ाम में आए, तो आप अपने आप को इस तरह से तैयार कीजिए कि किसी भी तरह का लेटर हो, formal हो informal हो, उसे आप कर सकें। तो चलिए आज की क्लास यहीं पे फिनिश करते हैं। नेक्स्ट क्लास में मैं informal लेटर के साथ आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए बाय।